हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज हम अपने C++ code को डिबग करना सीखेंगे और उसके लिए विजुअल स्टूडियो कोड में क्या करना पड़ता है वो सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर लाइन के पार इस तरफ आ जाऊँगा और यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, जिससे मेरा एक ब्रेक पॉइंट क्रिएट हो जाएगा। इस तरह से मैं break point, multiple break point create कर सकता हूँ, जिससे यहाँ पर मुझे अगर यहाँ पर ब्रेक पॉइंट क्रिएट करना है और आप दोबारा से क्लिक करेंगे तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, ब्रेक पॉइंट हट जाएगा। तो यहाँ पर मुझे मल्टीपल ब्रेक पॉइंट यहाँ पर क्रिएट करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको यहाँ पर करूँगा रन एंड डीबग, ठीक है, और यहाँ पर रन एंड डीबग पर क्लिक करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ये डीबगर सेलेक्ट करने को बोलेगा, फिर मैं C++ ये डीबगर सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद यहाँ पर C, C plus plus, G plus plus dot E X C build debugger active file, मैं इस पर यहाँ पर क्लिक कर लूँगा, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए डीबगर कंसोल है, ठीक है। मैं अपने यहाँ पर टर्मिनल पर आ जाऊँगा, जो मुझे आउटपुट चाहिए होगा। तो यहाँ पर देखिए मुझे ब्रेक पॉइंट बता रहा है, ये ब्रेक पॉइंट है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आइकन आपको कुछ मिल रहे होंगे, ये आपका रिस्टार्ट का आइकन है, ये आपका स्टॉप का आइकन है, ठीक है। फिर इससे आप स्टेप में आगे जाएंगे, स्टेप आउट मतलब ऊपर जाने के लिए, ये स्टेप इन ये नीचे जाने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आपको लोकल वेरिएबल मिल रहा होगा, सबसे पहले यहाँ दिस मिलेगा, दिस में नेम आया, ठीक है। अभी देखिए मुझे इसको रिस्टार्ट करना है, मैं यहाँ से फिर से इसको रिस्टार्ट कर दूंगा इधर से, यहाँ इसको स्टॉप ही कर लेते हैं हम, मैंने स्टॉप कर दिया इसको। अब मैं इस प्रोग्राम को डिबग करूँगा तो यहाँ पर मैं एक ब्रेक पॉइंट लगाता हूँ, ठीक है। दूसरा ब्रेक पॉइंट मैं यहाँ लगाता हूँ और थर्ड ब्रेक पॉइंट मैं यहाँ पर लगाता हूँ, ठीक है। और फिर मैं इसको डिबग करता हूँ, तो रन एंड डिबग में जाऊँगा, इसको मैं रन करूँगा, यहाँ से सिलेक्ट करूँगा C++ और यहाँ पर हमारा ये डिबग होने लगेगा, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लेगा ये। फिर आपको यहाँ पर आपके वेरिएबल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। टर्मिनल का मुझे कोई काम नहीं है तो मैं यहाँ से इसको हटा दूंगा, इसको थोड़ा साइज़ बड़ा कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर मुझे लोकल वेरिएबल्स मिल रहे हैं, ठीक है। अगर आप कोई रजिस्टर में वैल्यू स्टोर कराते हैं तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी देखने को, लेकिन हम वेरिएबल्स में ध्यान देते हैं। जैसे ए की वैल्यू मुझे यहाँ पर टेन मिल रही है, ठीक है, ए की वैल्यू टेन है यहाँ पर, क्योंकि ये लाइन ऑफ कोड चल चुका है, क्योंकि सबसे पहले चलेगा मेन, उसके बाद A is equal to ten, B is equal to ten यहाँ पर मिल चुका है। फिर उसके बाद ये स्वाइप फंक्शन को कॉल कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल रहे होंगे आपको, जैसे कंटिन्यू और स्टेप ओवर, ठीक है, स्टेप इन टू, ठीक है। तो ये नेक्स्ट स्टेप के लिए, इसके बाद क्या स्टेप होगा, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो देखिए इसने क्या करा, सीधे फंक्शन को कॉल कर लिया और मैंने यहाँ ब्रेक पॉइंट लगाया था तो यहाँ पर जाके ये रुक गया है, ठीक है। अब देखिए टेम्प यहाँ पर क्रिएट हो चुका है और टेम्प में कोई भी वैल्यू नहीं है, गार्बेज वैल्यू आ रखी है क्योंकि अभी टेम्प को मैंने कोई वैल्यू असाइन नहीं की है, ठीक है। फिर मैं नेक्स्ट यहाँ पर करूँगा, स्टेप इनटू करूँगा, तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ये वाला स्टेप किया इसने, जो एक्स की वैल्यू थी वो टेम्प पे चली गई, टेन हो गई। फिर से मैं नेक्स्ट करता हूँ तो y is equal to temp, ठीक है। यहाँ पर देखिए y की वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी मिली, एक्स की वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी है, ठीक है, ये दिखा रहा है, और इसको आप, इसको हम थोड़ा सा नीचे कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। फिर से मैं स्टेप इनटू करता हूँ, ठीक है, और फिर मैं इस तरह से स्टेप आगे बढ़ा सकता हूँ। फिर से देखिए स्वाइप कॉल फंक्शन कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद काउंट ए भी आपका यहाँ पर चल गया, ठीक है, ठीक है। इसी तरह से अगर वो रिपीट करना है, रिस्टार्ट करना है, फिर से डिबग करना है, तो यहाँ पर इसको आप डिबग कर सकते हैं, रिस्टार्ट कर सकते हैं। फिर से रिस्टार्ट होगा, फिर से आपके लोकल वेरिएबल असाइन होंगे, और यहाँ पर आप ब्रेक पॉइंट को अगर हटाना है आपको तो आप क्या कर सकते हैं, इसको डबल क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे तो ब्रेक पॉइंट आपके हट जाएंगे। यहाँ टर्मिनल को हटा देता हूँ मैं, फिर से देखिए वहीं स्वैप से स्टार्ट हुआ मेरा। अगर आपको इसको स्टॉप करना है तो यहाँ पर से आप ईजिली इसको यहाँ पर से स्टॉप कर लेंगे, तो आपको डिबगिंग स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी कोड में सी या C++ में आसानी से डिबग कर सकते हैं और अपने लोकल वेरिएबल को कहाँ कहाँ पर कौन सी वैल्यू असाइन हो रही है वो देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you watching, good bye, take care.